कैसे आप सभी लोग? आप देख रहे हैं डेली observers और मैं हूं प्रणव नंदा। उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे बैक साइड में आप देख सकते हैं महिंद्रा की दो बीस्ट, जो कि है scorpio और mahindra thar 2022। फ्रेंड्स, आपको ये दोनों ऑप्शन महिंद्रा में मिल रहे हैं और सबसे बेहतरीन बढ़िया बात ये है कि दोनों की प्राइस रेंजिंग एक ही बराबर है। तो ये आपको थिंक करना है कि महिंद्रा थार वर्थ वेटिंग है और वर्थ प्राइस है उसका, या आपको उसकी जगह scorpio लेनी चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों के डिफरेंसेस बताऊंगा, फोर बाई टू और फोर बाई फोर का बताऊंगा। उसके बाद बताऊंगा आपकी फैमिली, अगर आप फैमिली कार लेना चाहते हैं तो आप किस कार की तरफ जाएं, और उसके बाद अगर आप गेड़ी लगाना चाहते हैं उसके लिए आप कौन सी गाड़ी लें। तो फैमिली, पहले हम स्टार्ट करते हैं scorpio से और आपको बताते हैं उसके फ्रंट फेस के बारे में और बताएंगे आपको कंपनी से scorpio में क्या-क्या आया है।
तो फैमिली, हम स्टार्ट करते हैं ग्रिल से। ग्रिल में हमें क्रोम का टच देखने को मिल रहा है प्लास्टिक के साथ, जो कि लुक को बहुत ही अग्रेसिव बना रहा है। अब हम चलते हैं हेडलाइट की तरफ। हेडलाइट में आप देख सकते हैं कॉम्बो लाइट्स, जो कि प्रोजेक्टर और हेलोजन का कॉम्बो है। ऊपर आप डीआरएल देख सकते हैं जो कि आईब्रो की लुक दे रही है। अब हम चलते हैं फॉग लैम्प की तरफ। इसकी फॉग लैम्प्स बहुत ही अच्छी हाइट में प्लेस की गई हैं, जो कि बहुत ही अच्छा लाइट थ्रो देती हैं। काफ़ी मस्कुलर लुक दिया गया है scorpio को फ्रंट में। अब हम चलते हैं सेंटर ऑफ बोनेट में, जहाँ पे हमें एक एयर स्कूप फिल्टर देखने को दिख रहा है। ये एयर स्कूप जो है ये फ्रेश एयर को सक करता है यहाँ से और फ्रेश एयर इंटरकूलर की तरफ भेजता है। गाइस, अब हम चलते हैं साइड प्रोफाइल की तरफ। तो फैमिली, सबसे एक्सॉटिक चीज़ जो scorpio में हमें देखने को मिल रही है इस scorpio में, वो है इसके alloy wheels. हमने इसमें महिंद्रा थार 2020 के आफ्टर मार्केट अलॉयज फिट कराए हैं। तो फैमिली, टर्न इंडिकेटर्स आपको यहाँ पे फेंडर के ऊपर मिल रहे हैं, जैसे कि आपने बाकी कार्स में देखा है, वहाँ आपको ओ आर वी एम्स के नीचे ऐसे इंडिकेटर दिखते हैं, बट यहाँ पे आपको ये लोअर साइड ऑफ फेंडर में मिल रहे हैं। विदाउट सेंटर लॉकिंग इस कार में हैंडल के अंदर भी की इंजेक्ट का ऑप्शन है, मतलब ये की से भी खुल सकती है। हमें यहाँ पे प्लास्टिक ग्लाइडर देखने को मिलता है जो कि फ्रंट बम्पर से स्टार्ट होता है और रियर बम्पर तक जाता है, और उसके बाद रियर सीट में आपको scorpio की बैजिंग भी दिखती है। काफ़ी सूट कर रहे हैं महिंद्रा थार के alloy wheels scorpio के अंदर। उसके बाद ये काफ़ी ही कंफर्टेबल हैं ड्राइव करने में, ऐसे हमें कुछ भी दिक्कत नहीं आ रही है।
रियर में हमें scorpio S10 की बैजिंग मिलती है। उसके बाद काफ़ी स्पोर्टी लुक दी गई है scorpio के बैक में। इसकी लाइट देख सकते हैं आप, इसकी लाइट के अंदर डी आर एल्स हैं और पार्किंग लाइट में वो ग्लो करते हैं। तो फैमिली, उसके बाद टेल लैम्प के अंदर scorpio की भी बैजिंग दिख रही है। अब नज़र डालते हैं इसके पार्किंग सेंसर्स के ऊपर, जो कि बहुत ही यूज़फुल होते हैं। उसके साथ ही आपको रिफ्लेक्टर्स देखने को मिल रहे हैं। गाइस, काफ़ी सॉलिड है इसका फुटरेस्ट जो कि पीछे चढ़ने के लिए होता है। रियर वाइपर और रियर डिफॉगर के साथ आती है scorpio S ten. Lower part में हमें एक शैकल देखने को मिलता है, जो कि कभी भी रिकवरी करने के लिए काम आता है, जो कि चेसिस के साथ फिट है। रूफ का स्पॉइलर काफ़ी स्पोर्टी लुक देता है scorpio को। तो फैमिली, अब हम चलते हैं इंटीरियर की तरफ। इंटीरियर में दिखाते हैं आपको क्या क्या है। सबसे बढ़िया चीज़ जो इंटीरियर में देखने को मिल रही है वो है ड्यूल कंप्लीशन के साथ डैशबोर्ड। उसके बाद आप देख सकते हैं इसका स्पीडोमीटर, एम आई डी और आर पी एम मीटर। तो गाइस, ये बहुत ही अच्छी स्पोर्टी लुक दे रहा है ब्लू कलर में। स्टार्ट करते हैं रियर सीट से, जो कि अभी क्लोज्ड है। अभी ये फाइव सीटर है, लेकिन इसको जैसे ही ओपन करेंगे ये सेवन सीटर बन जाएगी। आगे दो बंदे बैठते हैं, बीच में तीन और लास्ट में दो। तो गाइस, इसका आप स्टीयरिंग देख सकते हैं, इसमें पूरे कंट्रोल दिए गए हैं। इसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल भी मिलता है एस टेन में। और उसके बाद आपको दिखाते हैं इसका गियर नॉब देख सकते हैं आप। इंफोटेनमेंट सिस्टम काफ़ी अच्छा दिख रहा है, जिसकी मैचिंग पूरी स्पीडोमीटर के साथ दिख रही है। उसके बाद हम आते काफ़ी बढ़िया आर्मरेस्ट दिए गए हैं। उसके बाद आपको एसी वेंट्स दिखते हैं, जो कि बैक पैसेंजर्स के लिए होते हैं।
तो फैमिली, आपने अभी scorpio के बारे में सब जाना है, तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि scorpio जो है वो एक फैमिली कार है as compare to Thar. Thar में आप फोर पीपल्स ही बैठ सकते हो, वो भी आप मतलब ये यूथ ही बैठ सकती है, यंग पीपल्स बैठ सकते हैं। आप किसी ओल्ड को पीछे जाने के लिए भी नहीं बोल सकते हैं क्योंकि वो टू सीटर है। तो गाइस, उसके कंपैरिजन में अगर आप जब प्राइमरी कार लेनी है, I will prefer कि आप scorpio की तरफ जाइए। तो फैमिली, अब हम चलते हैं महिंद्रा थार की तरफ।
तो फैमिली, थार में आपको ओरिजिनली कंपनी से वही अलॉय मिलेंगे जो हमने आफ्टर मार्केट scorpio में डलवाए हैं। As you all know, Thar four seater car है टू डोर के एंट्री से। तो गाइज, अगर आप किसी अपनी फैमिली मेम्बर को ट्रैवल करा रहे हैं अपने साथ थार में, तो आपके लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट होगा उनको उसके बैक सीट में पहुंचाना। सबसे बड़ा डिफरेंस जो दोनों कार में है वो है स्पेयर व्हील, मतलब कि फिफ्थ व्हील का। आपको थार का फिफ्थ व्हील रियर में हंग हुआ दिखेगा, वेयर एज scorpio का स्टेपनी की तरह ही यूज़ होता है, इसलिए वो स्टेपनी में ही होता है। Mahindra Thar is an off roading car, so you can not say it as a family car. तो फैमिली, अब हम बात करते हैं इंटीरियर की। हम नई थार को ओल्ड थार के साथ कंपेयर कर सकते हैं इंटीरियर के बारे में। जैसे कि आपने ओल्ड थार देखी ही होगी, वो कितनी ही ओल्ड स्कूल थार थी। यहाँ पे आपको काफ़ी अपग्रेड्स मिले हैं, काफ़ी लग्जरी कर दी गई है, बट हम इसको scorpio के साथ कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि ये फोर सीटर है, scorpio सेवन सीटर है।
If you are into adventure and travelling then Mahindra Thar is the option you have to opt for.
तो फैमिली में अपनी वीडियो को यहाँ पे कंक्लूड करूँगा बाय सेइंग कि ये जो महिंद्रा थार है ये टू सीटर ही है, आप इसको फोर सीटर ना मानिए क्योंकि कोई भी पीछे जाके नहीं बैठता आज की डेट में। वेयर अगर आप अपने पेरेंट्स की बात करते हो, अपने पेरेंट्स को आप पीछे नहीं बिठा सकते। तो फ्रेंड्स अगर आप फैमिली मेम्बर हो और अगर आपकी बड़ी फैमिली है, I suggest you should go for Scorpio, जो कि बहुत ही बढ़िया फैमिली कार है।
To the sea, baby, I never say for I fall into the light.